ओम नमः शिवाय। कानों में कुंडल, गले में सांप लपेटे हैं, मेरे महादेव स्वयं में ब्रह्मांड समेटे हैं। प्रिय भक्तों, आज हम आपको भगवान शंकर और माता पार्वती की बड़ी ही पवित्र कथा सुनाने जा रहे हैं। कथा अनुसार पार्वती जी ने शिव जी से तीन प्रश्न पूछे। पहला, संसार में सबसे नरम क्या है? दूसरा, संसार में शरबत से अधिक मीठा क्या है? और तीसरा प्रश्न, इंसान किन आदतों से गरीब और धनवान होता है? प्रिय भक्तों, इस कथा के माध्यम से भगवान शिव जी ने माता पार्वती को क्या बताया, आइए इस कथा से जानते हैं। इस कथा को सावन के पवित्र मास में सुनने से सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है और रुके हुए कार्य पूर्ण होते हैं एवं भगवान शिव और माता पार्वती का शुभ आशीर्वाद प्राप्त होता है। शिव पुराण में सुत जी ने सोलहवें अध्याय में कहा है कि इस कथा के श्रावण मात्र से व्यक्ति के जन्मों के पाप समाप्त हो जाते हैं। आइए इस पावन कथा को सुनते हैं। एक बार माता पार्वती भगवान शिव जी के साथ संसार के भ्रमण को निकली। भ्रमण करते समय उन्होंने संसार की दशा देखी। जब वह वापस कैलाश पर आती हैं तो भगवान शिव से माँ पार्वती ने कहा, हे देव, मेरे मन में तीन प्रश्न चल रहे हैं, कृपया मेरे मन में उठ रहे इन तीनों प्रश्नों का समाधान कीजिए। भगवान शिव ने कहा कि हे प्रिय पार्वती, पूछो तुम्हारे मन में कौन से ऐसे प्रश्न हैं जो तुम्हें व्याकुल किए जा रहे हैं। माता पार्वती ने कहा कि प्रभु, जब मैं पृथ्वी लोक पर गई तो मैंने देखा कि कोई मनुष्य बहुत ही अच्छा आचरण अपने माता-पिता के साथ कर रहा है और कोई व्यक्ति अपने माता-पिता को अथाह दुख दे रहा है। वह अपने माता-पिता का जरा भी सम्मान नहीं कर रहा। और मैंने देखा कि कोई व्यक्ति बहुत ही प्रसन्न और समर्थ है तथा वहीं कोई व्यक्ति गरीब है और बहुत से दुखों ने उसे घेरा हुआ है। माता ने कहा कि मेरा पहला प्रश्न है कि संसार में सबसे नरम क्या होता है, दूसरा प्रश्न है कि संसार में सबसे मीठा क्या है और तीसरा प्रश्न है कि इंसान किन आदतों से गरीब और अमीर बनता है। माता पार्वती के वचनों को सुनकर शिव जी ने कहा, हे देवी, मैं आपको एक कथा सुनाता हूँ, उसे ध्यान पूर्वक सुनिएगा, सोइएगा तनिक भी नहीं। माता पार्वती ने उत्साहित हो कहा, प्रभु अवश्य कथा सुनाइए, मैं निद्रा से दूर रहूंगी। अब भगवान शिव ने कहा, इन तीनों प्रश्नों के उत्तर आपको इसी कथा में मिल जाएंगे। कथा इस प्रकार है।
किसी नगर में एक बहुत बड़ा सेठ रहता था, जो कि बहुत ही धनवान था। वह सेठ दूर दराज जाकर व्यापार किया करता था। उसकी तीन पुत्रियां थीं। तीनों पुत्रियां अति सुंदर और गुणवान थीं। तीनों पुत्रियां देखने में राजकुमारियों के जैसे लगती थीं। अब इस प्रकार सेठ का जीवन सुखपूर्वक बीत रहा था। एक दिन सेठ को दूसरे देश में व्यापार के लिए जाना पड़ता है। तब उसके मन में विचार आया कि मैं विदेश में व्यापार के लिए जा रहा हूँ तो अपनी पुत्रियों के लिए कुछ विशेष वस्तुएं वहाँ से लेकर आऊँ। ऐसा विचार कर वह सेठ अपनी पत्नी से जाकर कहता है कि सेठानी, मैं विदेश जा रहा हूँ, वहाँ से अपनी पुत्रियों के लिए क्या विशेष वस्तुएं लाऊं कि वह प्रसन्न हो जाएं। इस पर सेठानी ने कहा कि आप अपनी पुत्रियों से स्वयं क्यों नहीं पूछ लेते हैं कि उन्हें क्या चाहिए। इस पर सेठ खुश होकर अपनी तीनों पुत्रियों को पास बुलाते हैं और अपनी सबसे बड़ी पुत्री से कहते हैं, बेटी तुम मुझे कितना प्यार करती हो। वह बोली, पिताजी मैं आपको अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रेम करती हूँ। यह सुनकर सेठ बहुत खुश हुआ और बोला, बेटी मैं विदेश जा रहा हूँ, बताओ तुम्हें क्या चाहिए। यह सुनकर पुत्री बोली, पिताजी आप वहाँ से मेरे लिए एक सोने का थाल लेकर आइएगा। सेठ ने कहा, अवश्य लेकर आऊँगा बेटी। अब उस सेठ ने अपनी दूसरी पुत्री को बुलाया और पूछा कि पुत्री तुम मुझे कितना प्रेम करती हो। वह बोली, पिताजी मैं आपको बहुत प्रेम करती हूँ। यह सुनकर सेठ प्रसन्न हो गए और बोले, बेटी मैं विदेश यात्रा पर जा रहा हूँ, बताओ विदेश से मैं तुम्हारे लिए ऐसा क्या लेकर आऊँ जिससे तुम्हें प्रसन्नता हो। पुत्री बोली, पिताजी आप विदेश से मेरे लिए एक सोने का पंखा लेते आइएगा। सेठ बोले, अवश्य बेटी, मैं तुम्हारे लिए सोने का पंखा लेकर आऊँगा। अब तीसरी पुत्री की बारी आई। सेठ जी ने उसे बुलाकर पूछा, हे पुत्री तुम मुझे कितना प्रेम करती हो। यह सुनने के बाद पुत्री ने कहा, पिताजी मैं आपको नमक के बराबर प्रेम करती हूँ। अपने बारे में ऐसा उत्तर सुनकर सेठ जी को बड़ा ही क्रोध आ गया, उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। सेठ ने कहा, पुत्री तुम मुझे केवल नमक जितना प्रेम करती हो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी लेकर नहीं आऊँगा। यह कहकर सेठ अपनी विदेश यात्रा पर चले जाते हैं। कुछ समय बाद सेठ वापस आते हैं तथा बड़ी प्रसन्नता से अपनी दोनों बेटियों को उनके द्वारा कही गई वस्तुएं देते हैं। बड़ी बेटी सोने का थाल एवं मझली बेटी सोने का पंखा पाकर बहुत खुश होती हैं। अब सेठ अपनी छोटी बेटी से कहते हैं, बेटी तुम तो मुझे प्रेम ही नहीं करती, नमक के बराबर प्रेम करती हो, मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नहीं लेकर आया।
यह सुनकर उस लड़की को जरा भी दुख नहीं हुआ। वह अपनी दोनों बहनों को खुश देखकर बहुत प्रसन्न हो गई। कुछ दिनों के बाद उस नगर में एक राजकुमार घोड़े पर सवार होकर नगर भ्रमण के लिए आता है। उसे बहुत प्यास लगती है। संयोगवश राजकुमार उस सेठ के घर पहुंच जाता है और सेठ से पानी पिलाने का आग्रह करता है। सेठ जी उन्हें पानी पिलाते हैं। राजकुमार की नज़र सेठ जी की छोटी पुत्री पर पड़ती है। राजकुमार सेठ जी से कहते हैं कि हे सेठ, मुझे आपकी यह पुत्री बहुत प्रिय लगी है, मैं उससे विवाह करना चाहता हूँ। यह सुनकर सेठ बोले, राजकुमार, यह तो मेरी पुत्री का सौभाग्य होगा, लेकिन मेरी इससे बड़ी दो बेटियां और भी हैं, उनका विवाह किए बिना मैं अपनी छोटी पुत्री का विवाह नहीं कर सकता। हाँ, अगर आप चाहें तो मेरी बड़ी पुत्री से विवाह कर सकते हैं। वह राजकुमार बोले कि सेठ जी, मैं आपकी बड़ी पुत्री से विवाह तो कर लूँगा, लेकिन पहले इन्हें राजमहल ले जाकर अपने माता-पिता को दिखाकर उनसे आज्ञा लेनी पड़ेगी। सेठ जी तैयार हो गए और बोले, राजकुमार जी, आप इस नगर के होने वाले राजा हैं, मुझे आप पर पूर्ण विश्वास है, आप मेरी बड़ी पुत्री को अपने साथ ले जाइए। राजकुमार उस कन्या को अपने साथ ले जाते हैं और एक बहुत ही नरम बिस्तर पर बैठाकर उनका बहुत आदर सत्कार करते हैं। उस राजकुमार के ऐसा करने पर वह अत्यंत प्रसन्न होती है। राजकुमार उसे सुगंधित और मीठा शरबत देता है। कन्या बहुत प्रसन्न होती है। राजकुमार उस कन्या से पूछता है कि क्या कभी तुमने इतना नरम बिस्तर पर पहले भी बैठी हो? वह कन्या बोली कि नहीं, इतना भव्य स्वागत और इतना नरम बिस्तर आज से पहले मैंने कभी नहीं देखा था। अब राजकुमार ने कहा, और हाँ, क्या तुमने मीठा और सुगंधित शरबत भी ऐसा कभी पिया है? वह बोली, नहीं राजकुमार, मैंने ऐसा शरबत भी कभी नहीं पिया, इससे पहले मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा। राजकुमार ने कहा, हे सेठ कन्या, तुम मेरी पत्नी और इस राज्य की रानी बनने के योग्य नहीं हो। जो कन्या इतने नरम बिस्तर पर इससे पूर्व ना बैठी हो और उसने इतना सुगंधित शरबत भी ना पिया हो, वह मेरी पत्नी नहीं बन सकती। राजकुमार ने उस कन्या को उस सेठ के घर पे वापस छोड़ा और सेठ जी से बोले कि हे सेठ जी, आपकी बड़ी पुत्री मेरी परीक्षा में असफल रही है, अब मैं आपकी दूसरी कन्या को महल में ले जाना चाहता हूँ। सेठ ने अपनी दूसरी कन्या को राजकुमार के साथ भेज दिया। राजकुमार उस कन्या को भी वैसा ही स्वागत सत्कार कर नरम बिस्तर पर बिठाता है और सुगंधित शरबत देता है। इसके बाद वह उससे भी वही प्रश्न करता है कि क्या तुम इससे पहले इतने नरम बिस्तर पर बैठी हो और क्या तुमने कभी इतना सुगंधित शरबत पिया है? वह कन्या बोली, नहीं राजकुमार, ये सब मेरे लिए अत्यंत विशेष है, ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ। इतना नरम बिस्तर, इतना मीठा सुगंधित शरबत कभी भी मुझे प्राप्त नहीं हुआ।
राजकुमार बोला, हे सेठ कन्या, तुम मेरी पत्नी बनने योग्य नहीं हो, तुम मेरी परीक्षा में असफल रही हो। राजकुमार सेठ जी के घर उस कन्या को ससम्मान पहुँचा देता है और कहता है, सेठ जी, आपकी दूसरी पुत्री भी मेरी परीक्षा में असफल रही। अब सेठ जी की आज्ञा लेकर राजकुमार सेठ जी की सबसे छोटी पुत्री को अपने साथ ले जाता है और उसको भी नरम बिस्तर पर बैठा मीठा सुगंधित शरबत पिलाता है। फिर उससे भी वही प्रसन्न करता है कि क्या तुम आज से पहले कभी इतने नरम बिस्तर पर बैठी हो और क्या तुमने इतना मीठा और सुगंधित शरबत पिया है? लड़की बोली कि हाँ, मेरी माँ की गोद इस नरम बिस्तर से कहीं ज़्यादा मनोहरी और नरम थी, क्योंकि माता की गोद से नरम इस संपूर्ण संसार में कोई दूसरी जगह नहीं है। वही सबसे ज़्यादा नरम जगह, यह बिस्तर उसकी कोई बराबरी नहीं कर सकता। राजकुमार ने प्रसन्न होते हुए कहा, क्या इतना सुगंधित मीठा शरबत भी कभी पिया? सेठ की बेटी ने कहा कि हाँ, इससे ज़्यादा मीठा शरबत मैंने पिया है और वह मेरी माता का दूध है, क्योंकि वह एक बच्चे के लिए जीवनदायिनी अमृत के समान होता है। अतः उससे ज़्यादा मीठा इस संसार में दूसरा कोई पेय पदार्थ नहीं हो सकता है। यह सुनकर राजकुमार बेहद प्रसन्न हुआ। उसे अपनी मनपसंद उत्तर प्राप्त हो गए थे। इससे उसे राजकुमारी की अच्छी बुद्धि और नेक दिली का भी पता चल गया था। राजकुमार को उस राज्य की महारानी मिल चुकी थी। सेठ जी से राजा और रानी ने मिलकर छोटी बेटी का विवाह राजकुमार से करने की बात कही। सेठ जी ने वैसा ही किया, उनका विवाह हो गया। विवाह के बाद उस कन्या ने अपने पिता को घर पर भोजन के लिए बुलाया। उस दिन उस कन्या ने सभी प्रकार के भोजन को मीठा बनवाया, किसी भी भोज्य पदार्थ में नमक नहीं मिलाया। अब जब सेठ जी पुत्री के महल में आए और भोजन ग्रहण करने बैठे तो सब्जियाँ खाते ही उनका मन खराब हो गया। उसने एक के बाद एक भोज्य पदार्थ खाया, सब देखने में बेहद स्वाद वाले लग रहे थे, उनमें मेवा पड़ा हुआ था, लेकिन सब बेस्वाद लगे। बिना नमक के सारा भोजन बेस्वाद लग रहा था। सेठ जी बहुत नाराज हो उठे, वह भोजन छोड़कर बीच में ही उठ गए और राजकुमार कहता है कि यह सारा भोजन आपकी पुत्री के कहने पर बना है। अब सेठ जी पुत्री से बोले कि यह सब क्या है? तब उस पुत्री ने कहा, पिताजी, आपको याद है कि जब आप विदेश यात्रा पर जा रहे थे तो मैंने आपसे कहा था कि आप मेरे लिए नमक के जैसे हैं, जिस पर आपने मेरा बहुत अपमान किया था। पिताजी जैसे सभी प्रकार के मेवे, मिष्ठान और सुगंधित मसाले मिलाकर भी नमक की जगह नहीं ले सकते हैं, वैसे ही मेरे जीवन में भी आपकी जगह उसी नमक की तरह है, जिसके बिना सभी सुख सुविधाएँ स्वादहीन हैं।
आप अब समझ गए होंगे कि आप मेरे लिए क्या हैं। यह सब सुनकर सेठ जी ने अपनी बेटी को प्यार से गले लगा लिया और क्षमा मांगते हुए बोले, बेटी, तुम सचमुच में ही बहुत खास हो। मैं समझ गया कि तुम मुझे सबसे ज़्यादा प्यार करती हो। माता पार्वती जी ने कहा, हे प्रभु, मेरे तीनों प्रश्नों के उत्तर मुझे मिल गए। संसार में सबसे नरम माता की गोद है, सबसे मीठा पेय माँ का अमृत तुल्य दूध है और जो भी अपने माता पिता से इतना प्रेम करता है, उसे जीवन में समस्त सुख प्राप्त होते हैं। आपको कथा अच्छी लगी हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ अवश्य लिखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करिएगा, जिससे आने वाले व्रत और त्योहारों की सुंदर और prerak kahaniyan आपको सुनने को मिले। फिर मिलेंगे। जय श्री कृष्णाय नमः।